नमस्कार मैं हूँ सुर्भी स्तिंग और स्वागत है आपका हमारे चानल नेक्स नाइन लाइफ पर शाहिद कपूर की जिंदगी आसान नहीं रही है जी हाँ अपने माता पता को अपने सामने अलग होते देखना किसी भी बच्चे के लिए आसान नहीं होता है यहां आपको बता दें कि शाहिद कपूर की मा निलमा अजीम और पंकच कपूर ने शादी की थी और दोनों पान साल बाद यानि की 1984 में अलग हो गए थे शाहिद कपूर उस समय महस तीन साल की थे एक छोटे से बच्चे के लिए ये देख पाना काफी मुश्किल होता है कि वो अपने माबाप से अलग हो जाए लेकिन पंकच कपूर ने काफी अच्छी तरीके से शाहिद का पालन पोशन किया जी हाँ शाहिद ने ये बात खुद बताई थी कि हमारी चीजों को नॉर्मल करने में हमारे पापा का बहुत बड़ा हाथ है मेरे पापा ने मेरी बहुत मदद की है हर तरह से मुझे इमोशनल सपोर्ट दिया है मैं इसके लिए उनका आभारी हूँ लेकिन एक समय आया जब शाहिद कपूर 10 साल के हुए तो पंकच कपूर किसी और शहर चले गए और उन दोनों के बीच काफी जादा दूरिया बढ़ गए लगबग 8 साल की दूरिया बढ़ गए जब शाहिद कपूर 18 साल के हुए तो इन चीजों को फिर से नॉर्मल करना बहुत मुश्किल था शाहिद कपूर के लिए भी और पंकच कपूर के लिए भी लेकिन पंकच कपूर ने काफी अच्छी तरीके से सारी चीजों को सम्हाला क्योंकि माबाप से अलग होना एक बच्चे के लिए बहुत मुश्किल होता है जी हाँ अपने बच्चे को फिर से उस महौल में लेकर आना बहुत मुश्किल होता है लेकिन पंकच कपूर ने कही पुल्डी से हार नहीं मानी और फिर से शाहिद कपूर के साथ वही नॉर्मल बॉंदिंग उन्होंने शेयर की उन्हें असिस्ट करना स्टार्ट किया और फिर शाहिद कपूर ने फिल्मों में कदम रखा और आज हूँ इतने बड़े सूपर स्टार है जी हां आपको बता दे क पंकच कपूर ने कहा कि जब हम दोनों एक साथ एकी फ्लाट में रहने लगे तब हमारे बीच नस्दी किया बढ़ी और आज हम काफी अच्छा बॉंड शेयर करते हैं जी हां शाहिद कपूर जहां अपनी मा से अतने ही क्लोज है वहीं अपने पिता पंकच कपूर के भी अगर अपने हाथ पीछे कर लिए होते तो शाहिद कपूर और पंकच कपूर का रिष्टा इतना अच्छा नहीं हो पाता तो इसमें सबसे बड़ा हाथ पंकच कपूर का है क्योंकि उन्होंने अपने बेचे का हाथ नहीं छोड़ा और काफी अच्छी तरीके से उन्हें अस पर क्या कहना है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताईए जुड़े रहे हमारे साथ लाइक करें सबस्क्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिलकुल लगूँ